नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, अगर आपने phonepe से LIC का किस्त जमा किया है और अगर आपने गलती से किसी दूसरे की किस्त को जमा कर दिया है, जो भी आपने पॉलिसी नंबर डाला है, अगर वो आपने गलत पॉलिसी नंबर डाल दिया, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो कि यहाँ पर जो मैंने पॉलिसी नंबर डाला वो गलत डाल दिया। अगर जो भी आपने जब भी LIC का आपका किस्त आया तब आपने phonepe से भरा है और अगर आपने गलत पॉलिसी नंबर डाल दिया तो वो किसी दूसरे की किस्त पे हो जाती है और हमारी नहीं होती। तो उस कंडीशन में अगर आप इसको refund Lena chahte Hain, जो भी आपने पेमेंट किया उसको refund Lena chahte Hain, तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा आज की video ke andar मैं आपको बताने वाला हूं। यदि आपने भी galat LIC premium पे कर दिया है तो फिर इस video में बने रहिएगा। तो चलिए दोस्तों, video को शुरू करते हैं। उसके बाद में आपको phonepe को ओपन कर लेना है। जो भी आपने LIC premium पे किया होगा वो यहाँ पर आपको क्या करना है, हिस्ट्री के ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद में जो आपने पे किया होगा वो लेटेस्ट सबसे ऊपर शो करेगा, तो आपको जो पेमेंट किया है आपने उसके ऊपर आप क्लिक कर लीजिएगा। उसके बाद में आपका ये गलत हो चुका है पेमेंट, तो आपको यहाँ पर ऑप्शन मिल जाता है कॉन्टैक्ट phonepe सपोर्ट, तो आपको इसके ऊपर क्लिक कर लेना है। उसके बाद में यहाँ पर आप देख सकते हो, अगर आप रिसिप्ट चाहते हो तो यहाँ से आप ले सकते हो। I have others issue पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर ऑप्शन दिया गया आई पे टू रॉन्ग अकाउंट, यानी आपने जो LIC का जो पेमेंट किया है वो गलत नंबर पे आपने कर दिया। तो यहाँ पर लिखा हुआ है I have I paid to wrong account, तो आपको इसी के ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपका टिकट बन जाएगा। 24 घंटे के बाद में phonepe सपोर्ट टीम से आपको जो भी आपका पैसा है जो रिटर्न होगा या नहीं होगा, जो आपको वापस phonepe का नोटिफिकेशन आ जाएगा। अगर यहाँ से आपकी प्रॉब्लम का सोल्यूशन नहीं होता है तो आपको phonepe कस्टमर सपोर्ट टीम से बात करना होगा। phonepe का phonepe कस्टमर केयर से आप कैसे बात करेंगे इसके ऊपर ऑलरेडी मैंने video बना रखा है, जिसका लिंक video के डिस्क्रिप्शन और आई बटन में मिल जाएगा, तो उस video को आप देख लीजिएगा और phonepe कस्टमर केयर से आप बात करके आपका जो भी पैसा आपका लगा है उसको आप refund ले सकते हैं। मेरा जो LIC का प्रीमियम मैंने रॉन्ग नहीं किया है, इसीलिए इसके ऊपर मैं क्लिक नहीं कर रहा हूँ। आपको क्लिक कर देना, आपका टिकट जारी हो जाएगा और आपको 24 घंटे में रिप्लाई भी मिल जाएगा। तो इस प्रकार से आप अपना जो भी पैसा है वो उसको refund करा सकते हैं।